अभी गैस मैं आपको बताने वाला हूँ to be failed by O E M का graphics driver किस तरह से आप लोग अपनी कंप्यूटर लैपटॉप में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। काफ़ी लोग डाउनलोड करते हैं तो इंस्टॉल करते हैं, सपोर्ट नहीं करते, नॉट वर्किंग का प्रॉब्लम आते हैं, नॉट शोइंग का प्रॉब्लम आते हैं, ओके, और काफ़ी सारे प्रॉब्लम काफ़ी लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूँ to be failed by O E M motherboard का ड्राइवर किस तरह से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, वो भी graphics driver Intel H D. Okay, तो आज की इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूँ, तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक वॉच करना है तो भी गाइस आप लोग जान पाएंगे किस तरह से graphics driver को इंस्टॉल किया जाए। और भी गाइस मैं आपको लेके चलूंगा मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, उधर ही जाके मैं आपको ये सब प्रोसेस बताने वाला हूँ।
दोस्तों to be failed by O M E graphics driver download करने के लिए आपको क्या करना है, गूगल पे टाइप करना है Suman Technology डॉट इन, उसके बाद सर्च करना है। जैसे सर्च करेंगे यहाँ पर आपको एक वेबसाइट नज़र आ जाएंगे टेक्नोलॉजी नाम से, आपको इस वेबसाइट को क्लिक करके ओपन कर लेना। ओके, चलिए ओपन करते हैं। जैसे आप वेबसाइट ओपन करेंगे तो वेबसाइट का लुक कुछ इस तरह का होंगे। ओके, तो आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आ जाना है। ओके, जैसे आएंगे यहाँ पर आपको एक, जैसे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक आर्टिकल देखने के लिए मिल जाएंगे, आपको इसको ओपन कर लेना है क्लिक करके। चलिए ओपन करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज आएंगे। ओके, यहाँ पर आपका जो भी मॉडल होंगे वो यहाँ पर लिखा गया। आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना। यहाँ पर graphics driver के बारे में काफ़ी कुछ बताया गया जानकारी, वो भी हिंदी में, आप एक बार रीड कर लीजिएगा। ओके, आपको नीचे आ जाना स्क्रॉल करके एकदम। यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेंगे, आपको इस लिंक में क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा स्क्रॉल करके और नीचे आना है। यहाँ पर डाउनलोड फाइल का ऑप्शन है, क्लिक करके आपको इधर आ जाना है। ठीक है, यहाँ पर आपका जो भी कंप्यूटर का मॉडल होंगे ऊपर होंगे और ऑपरेटिंग सिस्टम का इधर बीट होंगे और आपका कौन सा विंडोज से उसको सिलेक्ट करना है और बीट सेलेक्ट करना है। ओके, उसके बाद आपको सिंपली डाउनलोड में क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। ओके, जैसे डाउनलोड में क्लिक करेंगे आपका जो भी फाइल होंगे वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि देख सकते हो। ओके, मैं क्लोज कर दिया हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं पहले डाउनलोड किया हूँ। और एक बात कहता हूँ, ठीक है, आप अगर फर्स्ट टाइम डाउनलोड में क्लिक करेंगे तो छोटा सा यहाँ पर बक्स आएंगे, उसमें कुछ नंबर डालने के लिए यहाँ पर कहा जाएगा। उस नंबर को डालने के बाद आपको डाउनलोड में क्लिक करना है, तो ये फाइलें ऑटोमेटिक डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि ये Intel H D graphics driver यहाँ पर लिखा गया है। ठीक है, और भी काफ़ी सारे graphics driver, sound driver, audio driver, LAN driver आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, आप इधर से डाउनलोड कर सकते हो। और इस तरह से graphics driver को आप अपनी कंप्यूटर लैपटॉप में इंस्टॉल कर सकते हो।
तो गाइस कैसा लगा आज का वीडियो? मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो में जो जानकारी दी आपको पसंद नहीं होंगे। वीडियो अगर पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। मैं इसी तरह का वीडियो आप लोगों के लिए रोजाना लाते रहता हूँ, ऐसे में सब्सक्राइब करेंगे आने वाले समय में आपको काफ़ी कुछ जानकारी चैनल के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे।